इस बात को समझना होगा मैंने अभी दो-चार दिन पहले शिवरात्री वैले दिन अपने भाशन में कहा था अच्छी बातों से बचो जो बातें अच्छी लगती हैं वो सच्छी प्राया नहीं होती है और सच्छी बातें प्राया अच्छी नहीं लगती है यह चुनाओ तुमको करना पड़ेगा कि तुम्हें अच्छी बातों के साथ जाना है कि सच्छी बातों के साथ जाना है जिन्दगी सच्चाई के साथ चलती है सच्चाई बड़ी कड़वी होती है बड़ी तकलीफते होती है वो चीन में एक कहावत है कि नरग का जो रास्ता है वो रिशन से बना हुआ है और जो स्वर्ग की तरफ जाता है उसके बीच में आग जनती हैं अंगारे पड़े रहते हैं दरसल यह बताता यह है कि सचाई की तरफ जब तुम जाओगे तो तुम्हें जलना पड़ेगा पिसना पड़ेगा नश्ट होना पड़ेगा और बुराई की तरफ तुम जाओगे तो बुराई बड़ी अच्छाई के साथ अपनी तरफ तुम्हें बोलाती है बड़े प्यार से तुम्हें कॉल करती है अपनी तरफ